डॉक्टर हर्दीप सिंग्धा नोवल आतमेंदी आर पार्दा अगला हिसा अगले दिन रमन स्वेरी योदेकार आगया रवीदीकार वाली रुकमनी नें द्रवाजा खोलिया ते केंदी ओ बेडरूम च बैठेनें तुसी कोल बैठो मैं चाबना के लिया उनिया रमन ने हासके के अपबी तुसी चाचू फेर बना लियो पहला मैं मिट्टी दे शेर नू मिला मैंनू पताये फोटवां ते मूर्तियां तो शक्तियां मांगरेया होने मेरा सामना करन ले पर मैं ओ साच्चा जडाय दियां मूर्तियां आगे कदे भी नीचुक दा सगोई मेरे तु डर दियां हन रुक्मणी ने अग्गों जवाब देता वीर जी देवी देवतिया नल पंगानी लई दा चंगानी हुंदा रमन पक्का नास्तिक बंदा सी इना गलां ते बिलकुल भी विश्वास ने सी करदा रुक्मणी नू कैन लगा पाभी पहले दा मसला हल करदें फेर भी निया चा उवी पुकोड़ें नाल रवी वियो दी कड़कमी अवाज सुनके बार आ गया रमन ने रवी नाल कुछ गलबाद कीती ते हथाँ उते दस्ताने पाले ओ दस्ताने उने अपनी मेडिकल दी दुकान तो लेके अंदेसन टोक्री चो रमन ने ओ कपड़े ते उही किताब जुक ले फिर बार आके पुछे पाभी आ कपड़ें ते किताब दा कुछ करना जा जला देगे रुक्मणी ने जवाब देता जो मर्जी करो वीर जी साडे गड़ों लाओ एस मुसीवत नू रमन ने मिटीदा तेल पाके सारे समान दी टेरी जी बणाली रवी कुछ भी बोलनी सीरिया सिर्फ चिप चाप खड़ा सी क्योंके रमन ने उनू समझाया सी के जो मैं करदा मैंनू करन देई जे कोई पाप पूप लगा ता मैंनू लगू रमन ने तीली ला देती कपड़े आने चाटा अग फाल ली जियों ही आग पड़ की रवी नू पता ने की हुया बढ़दी अग चो सड़दी हुई किताब बार कट ली बढ़दी अग उते कोल पया पाणी पाके किताब नू फेर तो बचा लिया रमन बढ़ाई खिज के पया तू एसे अपा फेर चुक लिया मैं चंगा पला मुसीबत नू साड़न लगा सी तेरी परेशानी यही किताब है जदों दी तेरे पल्ले पईये ओधों दाई तेरे पल्ले कुझ नी रहा तू कई सालां तो पढ़ रहे है नू सानुवी उत्तों पंजाब आर सुना चुक है एदी अंगला ना ता ये तेरे पल्ले पईया ते ना साड़े पल्ले पासके जित्थे वी जानना तू एदे गोण रोणे शुरू कारदने रवी नू गल जिमें चुब जी गई गल विचाले ओं कटदे हुए केया गोण रोंदा ने गौणदा पावे मेरे समझ ना आई होगे परेश्च लिखे साचनों साचमच ही सई मान रहा हुँ रमन ने फिर तो खिजगे कया जिस रात तू मरन लगा सी उस शाम भी एही पढ़ रहा सी मैनू चंगी तरह यादा तू फोन ते मैनू भी दास रहा सी तेरे मन दी तबाही दा इही कारण सी तू मन पावे ना मन खुदा बक्ष ने भी तैनू कया सी इस काड़े इलम दी किताब ने तेरे सिर्थे जद्दू कार रखे तो तू एदे कबजे चो बार निकल मैं हुने ये दा किरिया करम करदा लिया फड़ासिटी इनू अगवेच रवी ने किताब पिछे कर ली ते किया मैंनू उस दिन दी कटना दा पावे कुछ भी याद नी पर ये जरूर पक्का विश्वास है कि जी असी जिन्दा हाँ तैस करके जिन्दा हाँ तैनू नी पता मैं कई वर बेख्या कि जदों वी मैं अपने आपतों निराश हो जाना जी मरनू करदा तै इनू पढ़न आल मैंनू होसला जय हो जान्दा सी मैंनू चंदरू ने बाच दस्या सी कि असी उस दिन पक्का वादा करके पए सी कि अग्ये तो बिल्कुल भी नशा नहीं करांगे उस दिन सिर्फ आखरी वारी नशा करन लगे सी तै आखरी आखरी दे चकर्चित ज्यादा ही नशा कर गए इही गलती होई साड़े तो पर इनू पढ़न करके असी नवे सिर्यों ज्योंडा निश्चा कर लिया सी बाद भी चुपता नहीं की होया समझी नहीं आया फिर केहाई किताब जे किसे नू मारंदी ताकत रख दिया ता फिर बचाउन दी भी ताकत रख दिया रमन ने मौका पाके उदे हत्तो किताब खोके फिर तो अगच सुड़ दिती रवी ता जमें बोंदर जी आगया बढ़ दी अगच हत मार के फिर तो किताब बार कट लिया किताब हाले थूड़ी जी चुल सी सी रवी ने अगब जाके उनू का छिच दब लिया इस कल ते रमन उसनल गुसे होके लड़न लगा अगो रवी वी उल्टा गुसेच कैन लगा के मैं तेनू परेशानी कटाउनली बुलाया ना के वदाउनली मसला थोड़ा शांत होया तो दो में जणे अंदर आके चुप-चाप बैगे रवी किताब नाड लेके बातरूम जो चला गया मिटी ते खून ना लिबडी होई सडी किताब नू पाणी नाल साफ करन लग पया काफी देर साफ करन तो बाद जदो बाहर आया ता रमन अपने का अरजा चुका सी रवी किताब दी हालत वेके बहुत बेचैन ते उदास्ट या होके कमरेज बैगया पता नी कि उए इस किताब नू सुटन ली तियार नहीं सी पर पक्का विश्वास सी कि कुछ ता है जो इस विचो समझ नहीं सी आ रहा उन्हें सोचया कि उन्हा दीपक नू फोन कीता जाए उस साधू जी नहीं किताब दिती सी उन्हों मिलन दा कोई प्रोग्राम बढ़ाया जाए क्योकि उस साधू निरंजन स्वामी दा उदे कारणा जाना रहंदा सी रवी ने स्वामी जी तो कई गल्ला उदे कार्ची समझियां सन पर पोड़े सु बाकारण कई बरीकियां उदी समय तो बारी सन दीपक ता अक्सरी केंदा रहंदा सी के किताब अत्ता आत्त जिनू इस समझाओ उदी अत्त करा देड़ी ए लाइन उदे समझे आदत नहीं केंदा हुंदा सी पर वैसे वेख्या जाये ता रवी दी ता अत्त ही कराई पई सी दीपक वी रवी दी हालत वेह के बहुती गल नहीं सी करदा उस होईदा सी के दुकान दा वपारी ते आत्मा दी सुवारी दा कोई मेल नहीं उन्हें किताब दी कोई गल मानते नहीं सी लाई मैं सोच रहा सी के रवी मौद दी दहलीस तो ता मुड़ा है उन फेर तो चरस्ते ते खाली हाथ खड़ा है कि ये अपने पगंबर नू लब सकेगा जो एदा इलाही प्यागाम नू समझा सके क्योंकि नरंजन दे तरीके ता इनू समझ नी सी आ रहा अग्ये जो कहाणी हाले शुरू होनी सी इकिसे नू पता नहीं सी पर मैं मुंतजर हां हर राही दा जिने भी मेरी वाल यातरा दा पहला कदम पोट लिया मैंनू इंतजार रहन दे ती अक्खां देहली जोते लगियां रहन दिया ने जिननी तेर कोई आके दर्वाजा खड़का नहीं देन दा मैं ता दर दी कूली बैठा रहन दा पर कोई टांगनाल दर अंदरों खड़कावे ता से रवी ने दीपक नू फोन कीता ते सारी परेशानी दसी नाड़े मिला नू किया ओगो दीपक ने किया के क्यों नै मसला कुत्रया दी मजलिस वेच रख्या जाए रवी भी मन गया ते पंचन दा समा पक्का कर देता अगले दिन शावनू छे वाज चुपके सांते सारे यार अपो अपने साधना ते तैशोधा थी काने ती पंचन दगे रमन ते पगजी ने थोड़ी देर विच मेज बानी दा मेज सजा दता शराब शर्बत ते होर खान पीन दा समान आना शुरू हो गया सारे दोस्त बैठे सांते दीपक ने गाल शुरू की ती अजदी गुजारिशे आए के आपा रवी वीर दी मुश्कल दा हल कड़ने ते मजाख बिलकुल नहीं करना और अमने चाटके अवीर जी जे रवी ही मसला हल ना करना चाए तासी की कर सकते है ये इस किताबनू पर अब शुरू नहीं चाटा ते मसला हल हो नहीं सकता ये पोड़ा पंची इदे शबद जाल च फस्या पिया है मैं वी पड़ी है मैंनू नहीं समझ पई मैं चाड़ देती पर ये पता नहीं की कड़ना चाए ताबनू किताबी रेंड देना चाहिदा नहीं ते सिर्थे च पर मैंनू तो कोई शक्ती ये सिद्धी नहीं लबी इनू ही के ते समझन चपले खाला गरिया है पागत ने क्या यार जमें हजारां तरह दा कपड़ाय बजार वेच पर सब अंदर तागाई को जे ही हुंदा है मतलब रूं तो ही बढ़या हुंदा है किसे विच पलिस्टर पाया चमक दमक लई पर मूल रूपता रूई हुंदा है इसे तरह तार मी गरंद हजारां के समझन मूल रूपता सब दा इकको है आत्मा ते पर मात्मा नू लबना हरे एक दे टांग तरीके वक्को वक्रे रवी बोलिया वीरे सब अंदर इकको ही है पर ये स्वेची का बहुत फर्क है नहीं एक आड़े ते तत्ते दा अंतर है गाली को या एवे आड़े तत्ते पिछे मेफिल दा मज़ा ना खराब करो ये तुसी रब रुब दिया ही गलां करनी है ता मैं चला इसे खजल खुआरी करके ता मैं अंदा नहीं इस कुत्रे यां दी मजलिस वेच सारा मज़ाई किरकरा हो जांदा है हो जी एंगलां करके मेरी मनोत आव एको पिछे कताब दे पता लिखे उना नो फोन करो ते उत्ते जाके सारी गली को वारी चंगी तरह समझाओ और कोई हाल नहीं है मसले दा फिर रमनी क्या दीपक तुई हिमत कर नाल जाए दे उत्तो ख गल नो उड़न तो पहल नहीं परकाट देंदे ते गल हेठा सोट लेंदे ते उदा चंगा मजाख कर दे इसलिए यारा ने दा ना ही कुत्रेया दी मैं फिल रखिया सी तिन चार दिना बाद दीपक ते रवी ने किताब ते लिखे फोन ते गल कीती क्योंकि जदों दा रव नल मुलाकात होई उन्हे इना नू पांज दिना बाद मिलनदा समान दिता रस्ता पुछके दीपक ने कागज हुथे लिख लिया उस जगह ते जानदा रस्ता सिदा नहीं सी दीपक जिननाक समझ सकेया ते निशानियां वी छोटे बड़े दरखतां दिया लिख लेगा ते किते किते तारां दी वाड लगी समझ सक्या क्योंके करता राम जरा कु थथला आके बोल रहा सी दीपक नि क्या यार नेडे पहुंच के लब लांगे नहीं तको मुके वापस आ जांगे अज जो दो में जणे स्वेरे नौ वजे हो थे जानदा प्रोग्राम बढ़ाई बैठे सन उना बकी यारानू भी पुछिया पर कोई भी नाल जानू त्यार नहीं हुया खोदा बक्षता मन तक कर रहा सी पर काले इलम तो डर्दा भी मुकर गया त्य अगली वारी जानदा वादा करके टाल देता स्वेरे रवी जान तो पहला अपने कार साफ कर रहा सी ता डिगी वेच पई किताब बे के हस पया रुकमनी दे डर्द तो वो इनू लुको के राखदा सी चोरी पढ़के फिर तो कार चु लुको देंदा सी किताब कड के उन्हें कार दी पिछली सीटते राख देती कार साफ करके मुडल लगा तो उनू लगा जमें किताब कह रही होई के रवी तू कब रा आना मैं आज अपने मालिक कोल चली गया पर तू अपने मालिक नू कदो लबेंगा मेरा मालक सब दा मालक है परोधा गुलाम कोई ने रवी ने किताब चुकी पिछली सीटते बह के पड़न लगा मानविच सोच रहा सी के आखरी बारी दो चार पने पड़ लेने अफिर पता ने पड़न दा मौका मिले जाना रवी ने एक पनाफ रुलेया पड़न लगा चेतनां दे द्वारे बैजा लालचनाल नहीं सुध मननाल चेतनमय होन ले जाई दै ओध्वारा ना ता कदी तौनू पकड़ दै ते नाई छड़ दै फडना छडना ता चित दे चितरहार हा जिदे पर्दे ते कदी कोई खेल हुनदै कदी कोई तमाशा जिसो ते खेल असी खेल देया, ते तमाशा लोक वेखते ने, ते एचित की है, ए मैं दा प्रतिबिम्य, ते मैं ब्रह्म, मैं दा अंच्टे, ब्रह्म जो ब्रह्मन कर रहे हैं, पाव जो चल रहे हैं, जो आदकाल तो चलनत है, सदाई चलाई मान रहेगा, ए जो जिवनत चल हो रहे हैं, मैं दे सुक्षम तंदाना बने हैं, ए तंदान दे ही ताने बाने दे स्रीर बने हैं, कोई बनस्पती हो रहे हैं, कोई जानवर हो रहे हैं, मैं ही पैदा हुन दी हैं, मैं ही चल दी ते मैं ही बिनस चान दी हैं, इस चितनों चित मैं अनुभव कर दी हैं, तुस पुरंश कहों देओ, अपने अंदरों पुरंश नू लबणा पेंद है, इनू लबण दी ही यातरा है जीवन, रवी अगला पन्ना पल्टनी लगा सी के दीपक दी गड़ी दा हॉन वाज गया, रवी के ताब बंद करके अंदर त्यार हून चला गया, दीपक कोनी देर चाप पेंद लगा, रुकमनी ने किया वीर जी, खीर बनी हुई है, इक कॉली पाके लियावाँ, दीपक ने एगगो जवाब देता पैंजी, मेरा टेड़ता पहलें पर यापी है, रुकमनी ने फिर पुछिया, मैं थोड़ी जी डबेच पा देनिया, तुसी रस्तेच अपने का फुड़ों दे जायो, पाभी काली कह रही सी, के जे खीर बनाई ता थोड़ी जी पिजवा दियो, नाले बच्ची खालेंगे, दीपक ने हास्दें होयां कि आये, उता तो नो मजाख कर रही हुनी है, रुकमनी ने खीर डबेच पार के गड़ीच रह देती, ते जदन दो म वद्धू लगा लियो, पर इना दा किताब तो खेड़ा छोड़ा के ही आयो, जे तो अनुठीक लगे ता इना दा चाड़ा वगेरा वी करा दियो, रवी ने किताब चुके चोड़े चुपा लेगे, दोमें जने मन्जिल वाल तोर पै, कोई होर चीज लेनी सी, उबजार चुल लेके अपने रा पै गए, खीर वड़ा डबा दीपक अपने का अर्फड़ोना पुल गया, चार पंज कंटे दा सफर करके उकिसे पहाड़ी लाके वल दस्से होई रस्ते ते मुड़ गए, हाले ओ नो दस मेली गए सी ते अबादी खतम हो गए, ते रस्ता निर्जना जया हो गया, असे पासे संगणा जंगल बिया बान, उते कोई जी जानतवी नजर नी सी आ रहे है, दो में जरा कू कबरा आ गए, के के ते घल्त रस्ते वलता नहीं मुड़ पै, जिवें करता राम ने समझाया सी के रस्ता सारा जंगली ते जो खम पर रहा है, सजे रस्ते चड़ी जाने है, खबे चड़ी जाने है, ते दीपक नू करता राम ने पाशा जिनीक समझाया उमें लिखी गया सी, उनू एही सी के जे लब गया ता ठीक है, नहीं तक उमफेर के खापी के वापस आ जांगे, होसला ते उमीद रखते हुए, थोड़ा जय हो रग्गे गय तो सड़क दीतराई जी आई, जवें पहाडी लाकेच, पाणी लंगन ली, सड़क नीवी बणी हुन दी है, दीपक समझ गया के रा ठीक है, ते उन्हें करता राम दी रमज पचान ली, रवी नी क्या मैंनू लगदा, यार अपा रा पटक गया, क्यों ना किसे तो रा पु दूंगी फड़काओ, फिर दुतान आओ, उत्तो ताती ते अदे आजयो, आ लंगी दूंगी सड़क, वा आगी चादी दुकान, उन्जरा रुक के चापीनेया, फिर तो अगे दरा पुछके चाल देया, उन्हा गड़ी साइट ते लगाई, चावले बंदे तो कुछ खान दे, अधिवी दरात्तो हालते हो, ते आए, उन्हें जान बुझ के थथला के क्या, जिदा चावले नूं गुसा लगा, वो जो दो चाड़ियांच पिशाव अगेरा करके आये थी, हात तो उनली पानी मंगया, गो चावले ने पानी ली मना करता, उत्तो के दा है नी तानी, उन्हें जान बुझ के पानी नहीं देता, चाव नाके रखी पे, इसी ओवी ठंडी होगे, पड़ी ओखे जे माननाल चाव पिंदे होई, पुछे आवीर जी, असी दर्शन दुआर देरे जाना, तुसी रात आस सक दे, चावले ने क्या, ओ थुरस्ते चले जाओ, दीपक चाटजेब चुई काज़ कड़िया, उस चुवे के आखन लगए, एदे साब नाल तक अबे कबे मुड़ी जाना, पिर चावला बुलिया, दिद्दर मर्दी जाओ, दीपक नहीं जवाब देता, आ नक्षा भी किसी ठथले नहीं समझाया सी, शैत्वा नू समझ आजे, मत्थे ते हाथ मार दे हो, क्या यार, इस ठथले दी मनियें जा उस ठथले दी, दो मात ठथले आने तसा डखोता, खुज पाता, हुन की करिये, मत्थे ते तियोडियां पाई, दीपक ने गड़ी सज्जेपा से मोड ले, अगे जाके उपटकन कारण होर दस मिन्टांच कुम दे रहे, काफी देर पटकन तो बाद कुमा के, फिर तो उसे चादी दुकान थे आगे ते हुन दुकान बंद पर इसी, दीपक ने क्या हुन आपक, खबे खबे राते चलिए, तनवाद चलदा